Rajasthan के माउंट आबू में आज राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ग्लोबल समिट का उद्घाटन करेंगी। इस कार्यक्रम में देश विदेश की कई बड़ी हस्तियां शामिल होंगी। वहीं इस कार्यक्रम को लेकर हमारी संवाददाता प्रियंका कौशल ने खास जानकारी दी है।
वक्त हम खड़े हैं आबू रोड स्थित शांतिवन में। ये ब्रह्मा कुमारी का इंटरनेशनल हेडक्वार्टर है शांतिवन। पूरे विश्व में 80 देशों में ब्रह्मा कुमारी के सेंटर्स चलते हैं। आज यहाँ ग्लोबल कॉन्फ्रेंस का आगाज होगा। खुद राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू यहाँ पहुँच चुकी है इसका उद्घाटन करने के लिए। बड़ी जोर शोर से यहाँ तैयारियां की जा रही हैं। सुरक्षा व्यवस्था जो है वो चाक चौबंद है। ये जो शांतिवन है माउंट आबू के तलहटी में स्थित है, सिरोही जिला है Rajasthan का। आप देख सकते हैं तो बहुत ही खूबसूरत ये इलाका है। अरावली पर्वत की जो तलहटी है वहाँ पर ये आबू रोड है। पीछे दिख भी रहा है आपको कितना सुंदर एक दृश्य, बहुत ही प्राकृतिक और मनोरम यहाँ का दृश्य है। साथ ही साथ ये बहुत बड़ा एक आध्यात्मिक स्थल है। ये जो पीछे देख रहे हैं आप डायमंड हॉल, ये वो गेट है जहाँ से राष्ट्रपति अंदर जाएंगी। बहुत ही सुंदर तरीके से सजाया गया है। ये जो डेकोरेशन आप देख रहे हैं ये कलकत्ता के कलाकारों ने इसको डेकोरेट किया है, सजाया है। बहुत सारे गेस्ट हैं। मैं आपको बताती हूँ कि कौन कौन सी डिग्नेटरीज यहाँ पहुँच रही हैं। भारत एक्सप्रेस के CEO और chairman, editor in chief Upendra Rai ji भी यहाँ आज पहुँचेंगे। उनका सम्मान होगा, राष्ट्र चेतना सम्मान से उनको सम्मानित किया जाएगा। उसके अलावा बहुत सारे केंद्रीय मंत्री, कई राज्यों के राज्यपाल, कई प्रदेशों के मुख्यमंत्री यहाँ पहुँचेंगे। और आप देख सकते हैं कि जगह जगह उनके स्वागत के लिए बोर्ड्स और स्टैंडीज लगाए गए हैं। बहुत सारे लोगों को यहाँ बुलाया जाता है हर साल इस ग्लोबल कॉन्फ्रेंस में। और दुनिया में शांति कैसे स्थापन हो, हेल्दी एनवायरनमेंट कैसे बने, उस पर यहाँ पर चर्चा की जाती है। कैमरामैन मन्नू जी के साथ प्रियंका कौशल, भारत एक्सप्रेस, आबू रोड।